Indian Times Daily में आपका फिर से स्वागत है और भारत की मुख्य दस खबरें इस प्रकार हैं। उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान भारतीय वायुसेना का नेतृत्व करने वाले उस युद्ध के हीरो मार्शल अर्जन सिंह का अट्ठानवे साल की उम्र में निधन हो गया। सिंह आई ए एफ के एकमात्र ऑफिसर थे जिनकी पदोन्नति फाइव स्टार रैंक तक हुई, जो कि आर्मी में फील्ड मार्शल के बराबर है। इस वायुसेना के इस महान योद्धा को पूरा देश श्रद्धांजलि दे रहा है। केंद्र ने चीन और पाकिस्तान के लिए नए दूतों के नामों की घोषणा की है। पाकिस्तान में भारत के उच्चायुक्त गौतम बम्बावाले को चीन में राजदूत नियुक्त किया गया है, जबकि पोलैंड में भारत के राजदूत अजय बिसारिया पाकिस्तान के अगले उच्चायुक्त होंगे। दोनों को व्यापक रूप से विदेश मंत्रालय का सर्वश्रेष्ठ दूत माना गया है और इन्होंने कई संवेदनशील पदों को अच्छे से संभाला है। ब्यूरोक्रेट केंद्रीय मंत्री के जे अल्फोंस ने यह कहकर एक विवाद खड़ा कर दिया है कि जो लोग बाइक और कार के मालिक हैं वो भूख से नहीं मरेंगे और ये लोग पेट्रोल के लिए ऊंची कीमत दे सकते हैं। राजनीतिक प्रतिद्वंदियों ने इस टिप्पणी की सख्त आलोचना की है। वर्तमान में पेट्रोल की कीमतें तीन साल के उच्च स्तर पर हैं। सरकार ने दिसंबर के बाद जी एस टी रिटर्न दाखिल करने की अंतिम तारीख बढ़ाने से इनकार कर दिया है। उसने करदाताओं को सलाह दी है कि अंतिम तिथि का इंतजार न करें और समय से पहले अपनी रिटर्न दाखिल करें। सूचना और प्रसारण मंत्री स्मृति ईरानी ने कांग्रेस के वाइस प्रेसिडेंट राहुल गांधी की राजवंश राजनीति की उस टिप्पणी पर तंज कसा है जिसमें गांधी ने कहा था कि अधिकांश देश इस तरह से ही चल रहा है। उन्होंने कहा कि नए भारत का निर्धारण वो ही लोग करेंगे जो सपने देखने की हिम्मत रखते हैं और जो अपनी योग्यता के आधार पर संघर्ष करते हैं। गोवा विधानसभा में विपक्ष के नेता और कांग्रेस के विधायक चंद्रकांत कवेलकर को और उनकी पत्नी व कांग्रेस के नेता सावित्री के खिलाफ दो हज़ार तेरह के अवैध संपत्ति के मामले में मुकदमा दर्ज किया गया है। ए सी बी के अधिकारियों ने भी उनके निवास स्थान और कार्यालय में छापे मारे। सेना ने नियंत्रण रेखा के पास आतंकवादियों की घुसपैठ की कोशिश को नाकाम कर दिया। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में सेना ने दो आतंकवादियों को मार गिराया। मारे गए आतंकवादियों के पास से काफी हथियार भी बरामद किए गए हैं। चार साल तक पुलिस की आंखों में धूल झोंकने वाले एक महंत को यू पी के गाजियाबाद जिले में गिरफ्तार कर लिया गया। वो कथित रूप से बी एस पी नेता दीपक भारद्वाज की हत्या में शामिल था और उसके सिर पर एक लाख रुपए का इनाम था। शनिवार को मुंबई में स्थित प्रतिष्ठित आर के फिल्म्स एंड स्टूडियोज में भीषण आग लग गई। मुख्य शूटिंग स्थलों में से एक में टी वी के लिए dance reality show super dancer season two का सेट लगा हुआ था। किसी को चोट लगने की सूचना नहीं मिली है। आठ सौ वर्ग फुट के फ्लोर एरिया में फैली बिजली की तारों में शॉर्ट सर्किट होने से ये आग लगी। बॉलीवुड स्टार सलमान खान को ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स में ग्लोबल डाइवर्सिटी अवार्ड मिला है। उन्होंने ब्रिटिश पार्लियामेंट में सबसे लंबे समय से सेवारत एशियाई सांसद कीथ वाज से ये पुरस्कार प्राप्त किया। वाज ने सलमान की सराहना करते हुए कहा कि सलमान न सिर्फ भारत और विश्व सिनेमा के एक बड़े सितारे हैं, बल्कि उन्होंने मानवता की भलाई के लिए भी कई काम किए हैं। हमारे साथ जुड़े रहें दोस्तों, हम Canada की महत्वपूर्ण खबरों के साथ जल्द लौटेंगे।